आज की ताजा खबर पाने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब किजिए आज तक आपने दहेज के किस से बहुत सुने होंगे जिसके चक कर में न जाने कितनी दुलहनों की जान ले ली गई तो वहीं कितनी महिलाएं घरेलू प्रतार ना के शिकार होगी लेकिन आज हम एक ऐसे दुलहे का किसाब बता रहे हैं जिसे सुनकर आप भी उसकी तारीफ करेंगे और कहेंगे हर दुलहा ऐसा ही होना चाहिए यह कहानी है राजस्थान के कोलाली गाओं में रहने वाले जैदीप सिनकी जिन्होंने दहेज लेने से इंकार कर समाज में एक अनूठा संदेश दिया है मंगलवार रात को कोलाली गाओं के दिलीप सिनकी बेटी पलवी कमर का विवाग नागोह और जिले के रहने वाले जैदीप सिनके साथ हुआ इस दोरान एक रस्म में दुलहन के पिता ने एयर फोर्स में तैनाद दूलहे को शगुन के रूप में एक थाल में पांच लाक रुपे के शुरक उसके सामने बढ़ाया जिसको दूलहे ने हाथ जोड कर लेने से इंकार कर दिया दूलहन के घरवालों के बार-बार आग रह करने पर जैदीप और उसके पिता लक्षमन सिन ने कहा कि वे दहेज नहीं लेंगे जैदीप ने हाथ जोडते हुए कहा मुझे यह सब नहीं चाहिए यह समाज के लिए अभिशाब है इसे दूर करने का काम समाज को ही करना होगा